अगर मगर जगर काम बताए क्रिया नगर। आज मैं आपको बताऊँगी क्रिया क्या होता है। जो शब्द किसी काम के करने या होने का बोध कराते हैं, उन्हें क्रिया कहते हैं। तो चलिए देखते हैं मेरे घर में क्या क्या क्रियाएँ हो रही हैं। यहाँ पर बच्चे पढ़ रहे हैं, इसमें पढ़ रहे हैं क्रिया है। चलिए, यहाँ पर मम्मी रुचि को कहानी सुना रही हैं, इसमें सुना रही हैं क्रिया है। यहाँ पर रानी कपड़े धो रही है, इसमें धो रही है क्रिया है। चलिए अब ऊपर चलते हैं। यहाँ पर बच्चे खेल रहे हैं, जिसमें खेल रहे हैं क्रिया है। यहाँ पर पीहू फल खा रही है, इसमें खा रही है क्रिया है। यहाँ पर दिया और उसके दोस्त टीवी देख रहे हैं, इसमें देख रहे हैं क्रिया है। जैसे संज्ञा, वचन, विशेषण आदि के भेद होते हैं, ऐसे ही क्रिया के भी भेद होते हैं। आइए मैं आपको क्रिया के भेद बताती हूँ। क्रिया के दो भेद होते हैं। पहला भेद होता है सकर्मक क्रिया, जिसके अंदर कर्म होता है, जिसमें क्या लगाने से उत्तर मिलता है। जैसे दिया और उसके दोस्त क्या देख रहे हैं? उत्तर है टीवी। एक और उदाहरण है, पीहू क्या खा रही है? उत्तर है फल। क्रिया का दूसरा भेद होता है अकर्मक क्रिया, जिसमें कर्म नहीं होता है। इसका मतलब क्या लगाने से उत्तर नहीं मिलता है। चलिए उसका एक उदाहरण देखते हैं। बच्चे पढ़ रहे हैं। बच्चे क्या पढ़ रहे हैं? उत्तर नहीं है, पर इसमें कौन लगाने से उत्तर मिलता है। जैसे कौन पढ़ रहे हैं? उत्तर मिल गया, बच्चे। धन्यवाद।